हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों यहाँ पे और एक भर्ती है जिसके पास ITI है, Diploma है, डिग्री है। यहाँ पे सभी लोगों ने इसके लिए एलिजिबल है। दोस्तों यहाँ पे रिक्रूटमेंट बोले तो यहाँ पे पहले आप लोग को ट्रेनिंग दिया जाएगा, उसके बाद 100% श्योरिटी के साथ आप लोगों को रिक्रूटमेंट मतलब आपकी जॉब दिया जाएगा। और जो जॉब है स्पेशली बोल देता हूँ वो कॉन्ट्रैक्ट बेस में जॉब रहने वाला है। अगर आप इंटरेस्टेड हो वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, ये जो भर्ती है दोस्तों BECIL broadcast engineering construction India limited, ये दोस्तों एक मिनी रत्न कंपनी है, PSU है, पब्लिक सेक्टर यूनिटी है दोस्तों। यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो जो वैकेंसी निकला है skilled, semi skilled, under skilled, contractual man power. तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्चुअल मैन पावर है और यहाँ पे रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। यह है इसका एडवर्टाइजमेंट। टोटल जो वैकेंसी है 1679, मतलब लगभग 1700 आपकी वैकेंसी रखा गया है। और इसका जो ऑनलाइन शुरू हो रहा है 1 अप्रैल से शुरू करके 20 अप्रैल तक आप इसको Apply कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों जो रिटन टेस्ट होगा, एग्जामिनेशन होगा, वो नोएडा इंदौर में एग्जाम होने वाला है। और यहाँ पे दोस्तों ये बोलना चाहूंगा, ये जो रिक्रूटमेंट है दोस्तों ये एक ट्रेनिंग होगा, आप लोग को 15 दिन या एक महीने तक आपको ट्रेनिंग लिया जाएगा। ट्रेनिंग में अगर आप क्वालिफाई कर रहे हो, जो एग्जाम होगा लास्ट में क्वालिफाई कर रहे हो, तो आप लोग के लिए 100% प्लेसमेंट दिया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो 100% guaranteed placement at electricity distribution substations with the assured minimum wages of government of MP. Madhya Pradesh में आपकी ज्वाइनिंग होगा और जो मध्य प्रदेश में जिस लेवल में पे स्केल है, जिस हिसाब में आपकी पेमेंट होता है मध्य प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट में, आपको भी उस हिसाब में मिलने वाला है। और एडवर्टाइजमेंट नंबर देख भी सकते हो, यहाँ पे पूरा डिटेल्स दिया गया है। चलिए दोस्तों हम पोस्ट और क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन पे basic concept plus use of personal protective equipment, ये जो है टाइटल ऑफ ट्रेड, मतलब आ, ये जो जिस लेवल में आपकी ज्वाइनिंग होगा, जिस आ, आ, काम के लिए आपकी रिक्रूटमेंट किया जाएगा, ये है दोस्तों। यहाँ पे 33 केवी या 11 केवी के अंदर आपको काम करना पड़ेगा। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए दोस्तों, अगर आपके पास ITI है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो, और इसके इससे, इससे भी ज़्यादा क्वालिफिकेशन जैसे कि Diploma और degree, diploma in engineering, and और with shall be passed overheaded certificate for electrical safety with almost two year experience in in electricals also eligible है। दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास Diploma है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, उसके साथ आपको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। दोस्तों यहाँ पे basically ITI and diploma student इसको Apply कर सकते हैं और जो ट्रेनिंग ड्यूरेशन है सेवन डे का रहने वाला है। Course फी आप लोग को देना पड़ेगा। Course फी तब देंगे अगर आप सिलेक्शन हो रहे हो ट्रेनिंग के लिए। ट्रेनिंग के लिए सिलेक्शन से पहले आपको एक एग्जाम देना पड़ेगा। एग्जाम दे रहे हो और सिलेक्शन हो रहे हो तो ही आपको Course फी देना पड़ेगा और वो Course फी भी फ्री हो जाएगा अगर आप वो एग्जाम में 80% स्कोर कर रहे हो। 80% से अबव अगर स्कोर कर रहे हो तो आपकी जो Course फी है वो भी फ्री हो जाएगा दोस्तों। तो उसके ध्यान में रखते हुए अगर आप तैयारी करके जा रहे हो एग्जाम देने के लिए तो आप फ्री में भी पढ़ सकते हो। और पढ़ना कितना दिन है, ये ITI स्टूडेंट के लिए सात दिन है और ये जो basic knowledge of electrical equipments ये पंद्रह दिन है। Basic knowledge of electrical equipment ये जो थर्ड नंबर पोस्ट है तीस दिन है, फोर्थ नंबर पोस्ट है वो भी तीस दिन है। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो है वो तीस दिन तक ट्रेनिंग ले सकते हो, मिनिमम जो है वो सात दिन तक आप ट्रेनिंग ले सकते हो दोस्तों। और इसको Apply करने के लिए भी एप्लीकेशन फी लगेगा दोस्तों फाइव नाइन्टी रुपीज आपको अनरिजर्व एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए, two ninety five rupees S C S T P PWD candidate के लिए। और इसका जो लास्ट डेट है बीस अप्रैल दोस्तों, और पंद्रह दिन जैसा है दोस्तों, आप लोग इसको जरूर Apply करिए अगर आप इंटरेस्टेड हो। और ये जो ज्वाइनिंग होगा आपकी एमपी में होने वाला है, मध्य प्रदेश में आपकी ज्वाइनिंग होगा। और यहाँ पे मध्य प्रदेश का जो स्टेट गवर्नमेंट का जो पे स्केल रहता है उस हिसाब में आपको भी पे स्केल वो, वो ऐसा सैलरी मिलने वाला है। तो दोस्तों यही था पूरा डिटेल्स इसको Apply करने के लिए। ये है इसका वेबसाइट और यहाँ पे नीचे जा रहे हो Apply में, यहाँ पे आप लोग Apply कर सकते हो। कितने लोग चाहते हो कि मैं Apply करके दिखाऊं तो जरूर कमेंट करिए, मैं आप लोगों के लिए एक Apply का Apply ऑनलाइन का वीडियो भी बना दूंगा। चलिए दोस्तों यही था छोटा सा इंफॉर्मेशन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। मिलते हैं, बाय बाय, जय हिंद।